हेलो एवरीवन, मैं Radhetailor. आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ juki machine का कलर कैसे होता है, आप इसे कैसे करवा सकते हो। इस वीडियो में आपको लाइव एग्जांपल ही स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा कि juki machine का कलर कैसे होता है, कहाँ से आप इसे करवा सकते हो, कैसा दिखता है। इस वीडियो में आपको लाइव एग्जाम्पल ही सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
सो, दोस्तों हमारे पास है जूकी की सिलाई मशीन और इसका जो कलर है वो थोड़ा फेड हो चुका है, निकल चुका है, तो हमको इसको कलर करवाना है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं, इसका जो कलर है वो थोड़ा सा निकल गया है, यहाँ से भी थोड़ा सा कलर निकल गया है और यहाँ का भी थोड़ा थोड़ा कलर जगह जगह से निकला हुआ है। और क्योंकि ये कलर निकला नहीं है, बेसिकली बहुत ज़्यादा इस पर स्टिचिंग होती है, इसकी वजह से ये कलर थोड़ा थोड़ा निकलता है। बाकी सब जगह पे ठीक लगता है, बट यहाँ यहाँ से बीच से कलर निकल जाता है क्योंकि हम लोग कैंची हथौड़ी वगैरह उस पर रखे रहते हैं, तो इसके लिए इसका कलर निकल जाता है। और ये कलर जो है इसको हम करवा भी सकते हैं और ये कैसा दिखता है, कितने टाइम तक चलता है, ये सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं, इसका जो कलर है वो कुछ इस तरह से दिख रहा है और ये निकल चुका है और हमें इसको कलर करवाना है। सो दोस्तों आप इसे बहुत ज़्यादा ध्यान से देख सकते हैं, इसका जो कलर है वो निकल गया है और हमें कलर करवाना है। और इसका जो मशीन है वो हम इसको उठा लेते हैं, उसके बाद हम इसको नीचे से पूरा अच्छे से देख लेते हैं। सो दोस्तों आप अब आप इसे देख सकते हैं, इसका जो कलर है वो कैसा निकला हुआ है, कहाँ का निकला हुआ है और ये किस तरह से कलर निकला हुआ है। और इसका जो ऑयल है वो भी हम इसको चेंज करेंगे, इसमें नया ऑयल डालेंगे। सिलाई मशीन का जो कलर करवाना है उसके लिए हमें दो से तीन दिन का टाइम लगेगा। और अब हमारे पास जो हमारी जो सिलाई मशीन है वो Perfect Finishing के साथ कलर करके हमें मिल चुकी है। आप इसे देख सकते हैं, इसकी जो फिनिशिंग कितनी परफेक्ट है, एकदम जैसा हमने मशीन ख़रीदा था सेम टू सेम वैसा ही लुक है। और इसका जो मशीन का जो ऑयल होता है वो भी हमने चेंज कर लिया है और हमने इसको कलर करवाया है Arihant complex में से। तो यहाँ पे मशीन का सबसे बड़ा मार्केट है, यहाँ पे आप मशीन के सारे पार्ट्स ले सकते हैं, कलर वलर या कुछ भी प्रॉब्लम हो तो यहाँ पे सारी चीज़ें मिल जाएगी आपको, क्योंकि ये मशीन का पूरा मार्केट ही है। सो दोस्तों हमारी जो सिलाई मशीन है वो कलर होके आ चुकी है, आप इसे देख सकते हैं, इसकी जो फिनिशिंग है कितनी परफेक्ट तरीके से। सो दोस्तों हमारी जो स्विंग मशीन है वो कलर होके रेडी होके आ चुका है और आप इसे देख सकते हैं, इसका जो कलर है एकदम Perfect Finishing के साथ इसका कलर किया गया है, एकदम अच्छे से और बहुत ही ध्यान से इसका कलर किया गया है और इसकी जो फिनिशिंग है वो सेम है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं, इसका जो फिनिशिंग एकदम परफेक्ट तरीके। सो दोस्तों हमारी जो सिलाई मशीन है इसका कलर कितना टाइम तक चलता है, तो मैं इसको छः महीने तक वेट करूंगा, उसके बाद जाके मैं इसको वापस से चेक करूंगा कि इसका कलर कितना निकला है। सो दोस्तों हमारी जो सिलाई मशीन है इसका जो कलर है वो कैसा है, कितना अच्छा अभी तक रह रहा है। सो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं, ऊपर का जो कलर है एकदम परफेक्ट जैसा था वैसा ही, पर यहाँ पे नीचे का जो कलर है वो थोड़ा सा वापस से निकल चुका है। आप इसे देख सकते हैं, यहाँ पे जो कलर है वो निकला है, पर इसका निकलने का रीज़न कुछ और है, क्योंकि यहाँ पे जो कैंची रखा रहता है इसकी वजह से यहाँ पे जो कलर है वो वो निकल जाता है और यहाँ पे हथौड़ी जो मैंने रखा हुआ था इसकी वजह से इसका जो कलर है वहाँ से वो निकल रहा था।
और इसकी वजह से, और आप इसे देख सकते हैं यहाँ पे जो हथौड़ी का यूज़ करता हूँ मैं, कुछ यहाँ पे जीन्स को इस तरह से ठोकना पड़ता है मुझे, इसके लिए यहाँ पे भी कलर निकल रहा है। तो बेसिकली यहाँ पे जो मशीन और कैंची वगैरह मैं रखता हूँ इसका कलर निकलता है नीचे। सो दोस्तों अब आप इसे देख सकते हैं मशीन का जो पहले का कलर है वो ये है। उसके बाद दुकान वालों ने जो मुझे जो कलर करके दिया है, उसके बाद जाके यहाँ पे जो कलर निकला हुआ है वो बेसिकली कैंची और हथौड़ी की वजह से निकला है, पर यहाँ पे जो कलर है वो कंपनी का है। तो छः महीने में अगर इतना कलर निकलता है तो ये एकदम नॉर्मल बात है। सो दोस्तों हमारी जो juki machine की जो सिलाई मशीन है इसको हमने आ, कलर कराया और छः महीने के बाद हमने वापस से शूट किया तो इतना कलर निकला है। इतना कलर निकला मतलब दो ढाई साल तक इसका कलर आ, निकल सकता है, थोड़ा और ज़्यादा निकलेगा, लेकिन सही है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको कलर करवाना चाहे तो मशीन को कलर करवा सकते हैं, क्योंकि दो ढाई साल तक इसका कलर रहता है तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपका मशीन बहुत ज़्यादा पुराना हो गया हो और बहुत ज़्यादा दिखने में ख़राब लगता हो तो आप इसको कलर करवा सकते हैं और मुझे कमेंट में बता सकते हैं कि ये कैसा लग रहा है और कैसा लगा आपको ये वीडियो।
JUKI Machine का कलर करने का क्या प्रोसेस है, क्या तरीका है और कहाँ से ये होगा। सो, दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो, लाइक कीजिए। आपका कोई भी डाउट या क्वेश्चन हो तो मुझे कमेंट करें। ये वीडियो उनके साथ ज़रूर शेयर करें जो स्टिचिंग में इंटरेस्ट रखते हो, ये वीडियो उनके साथ ज़रूर शेयर करें। आज के वीडियो में इतना ही। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.